हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ease my investment में। फ्रेंड्स, shivam auto का राइट्स एंटाइटलमेंट जो कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को लिस्ट हुआ था, तीन ट्रेडिंग सेशन में लगभग साढ़े चार पाँच गुना के आसपास बढ़ चुका है। इस वीडियो को फ्रेंड्स आप जो है ध्यान तक एंड से देखिए। अगर आपने shivam auto का राइट्स एंटाइटलमेंट ख़रीदा है या आपके पास पहले से शेयर थे, आपको राइट्स इश्यूज राइट्स एंटाइटलमेंट का शेयर क्रेडिट हुआ है तो भी अदरवाइज़ एक एजुकेशन पर्पस से भी लास्ट तक आप इस वीडियो को देखिए और समझिए कि कुछ भी खरीदने से पहले आपको एटलीस्ट बेसिक्स पता होने चाहिए। आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टा पे, इंस्टा का एड्रेस हमने आपको दिया हुआ है। आपकी कोई भी क्वेरी हो आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं और हमारी टीम से बात कर सकते हैं। फ्रेंड्स, shivam auto ने अपना राइट्स इशू अनाउंस किया था। राइट्स इशू एक नॉर्मल कॉर्पोरेट जो है प्रोसीजर है फंड रेज करने का, जहाँ पे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को एक जो है आप मान के चलिए एक जो है डिस्काउंटेड रेट पे शेयर्स इशू किए जाते हैं और राइट्स एंटाइटलमेंट जो है एग्जिस्टिंग शेयर के अकॉर्डिंग आता है जो उसका साइज़ है। यहाँ पर shivam auto ने अट्ठारह रुपये के आसपास जो है अपना राइट्स इशू निकाला था और nine two is to nine का एंटाइटलमेंट रेशियो था, यानी कि जिनके पास नौ शेयर है वो दो शेयर राइट्स में अप्लाई करते हैं। थोड़ा सा मैं ब्रीफ में आपको बताता हूँ राइट्स इशू होता क्या है। राइट्स इशू में जो एंटाइटलमेंट रेशियो है, जैसे कि हर नौ शेयर पे दो शेयर मिल जाएंगे, यानी कि जिनके पास नब्बे शेयर थे उनको वो बीस राइट्स शेयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं जिस रेट पे कंपनी ने निकाला है। अब राइट्स की एक रिकॉर्ड डेट होती है, यानी कि जिस दिन आपके एक अकाउंट में वो शेयर है उस दिन अगर तो आपको आप राइट्स के लिए एलिजिबल हो। रिकॉर्ड डेट के बाद में जिस, जिस दिन जो है राइट्स इशू ओपन होता है, राइट्स एंटाइटलमेंट आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। अब फ्रेंड्स उसका रेट क्या होता है? अब बेसिकली उसका जो रेट होता है आप समझ के चलिए, जो स्टॉक का सीएमपी के आसपास जो स्टॉक चल रहा है, अगर, अ, कोई सौ रुपये का स्टॉक है और उसका जो राइट्स इशू है वो आप मान के चलिए सत्तर रुपये के आसपास आया है, तो तीस रुपये के डिस्काउंट पे वो जो शेयर है आपको राइट्स इशू मिल रहा है। तो राइट्स एंटाइटलमेंट जब जो है क्रेडिट होगा वो लगभग जो डिफरेंस है उसके आसपास के उस पर क्रेडिट होता है, क्योंकि जब आप उस पर जो राइट्स इशू का प्राइस है वो पे कर दोगे तो मेन शेयर आपको मिल जाएगा। रिलायंस के केस में आपने देखा होगा पार्टली पेड शेयर काफ़ी टाइम लिस्ट होते रहे। ऐसा ही राइट्स इशू में तो वो डिफरेंस के आसपास लिस्ट होता है, उस डिफरेंस से जितना ऊपर शेयर ट्रेड करे उतने प्रीमियम पे आर ई का राइट्स एंटाइटलमेंट का शेयर ट्रेड कर रहा है। तो shivam auto का जो राइट्स इशू है आठ रुपये के आसपास जो है ये स्टॉक क्रेडिट हुआ था और देखते ही देखते उस दिन अपर सर्किट पे बंद हुआ। दोनों सेशन में एक तारीख को और आज तीन तारीख चार तारीख को शेयर जो है लगभग लगभग मोटा मोटा आप मान के चलिए आ, कल और परसों की मैं बात, कल और आज की बात कर रहा हूँ, सॉरी, मंडे और ट्यूसडे को, एक तारीख को सैटरडे था, लगभग चालीस चालीस परसेंट बढ़ा है और चौंतीस रुपये चालीस पैसे के आसपास आज बंद हुआ है, जबकि shivam auto का जो मेन शेयर है वो पैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। अब राइट्स एंटाइटलमेंट की एक जो डेट होती है, जहां जब जो बिड डेट होती है राइट्स इशू की और जो क्लोजिंग डेट होती है, वहां तक ये स्टॉक ट्रेड करेगा, उसके बाद इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। इवन रिलायंस पीपी के शेयर में काफ़ी टाइम ऐसा हुआ था, रिलायंस राइट्स एंटाइटलमेंट के शेयर में, कि काफ़ी लोगों ने वो शेयर खरीद ली और उन्हें पता ही नहीं था, उन्होंने ना ही तो लास्ट डेट को अपने शेयर बेचे और ना ही जो है उसका जो है राइट्स इशू में अप्लाई किया, तो उनके शेयर की वैल्यू जीरो हो गई। अगर आपने लास्ट डेट को, जैसे shivam auto की जो लास्ट डेट है ट्रेड होने की वो इक्कीस जनवरी के आसपास है, अगर इक्कीस जनवरी को आपने शेयर नहीं बेचा है और उसके बाद आपने राइट्स इशू के लिए अप्लाई भी नहीं किया, यानी कि जो अट्ठारह रुपये आपको पे करने हैं, जैसे आप आईपीओ के लिए बिड लगाते हैं, बिड भी नहीं लगाई, तो ये वैल्यू आपकी जीरो हो जाएगी। तो बिना सोचे समझे लोग शेयर को खरीदे जा रहे हैं। और अब हालात ये हैं कि राइट्स एंटाइटलमेंट का शेयर और shivam auto का मेन शेयर लगभग सेम प्राइस पे ट्रेड कर रहे हैं। shivam auto आज पैंतीस रुपये पैंतीस पैसे पे क्लोज हुआ और, और राइट्स इशू चौंतीस रुपये चालीस पैसे पे क्लोज हुआ। लगभग राइट्स इशू अट्ठारह रुपये के प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है, जो कि वाकई में ही हैरान कर देने वाली बात है। जो राइट्स इशू को इतने प्रीमियम पे खरीद रहे हैं राइट्स एंटाइटलमेंट के शेयर को, और वहाँ पे अपर सर्किट लग रहा है, उनकी क्या सोच और समझ है stock market को लेके, वो मेरी समझ से परे है। और जबकि shivam auto के खुद के शेयर में ट्रेडिंग हो रही है, वो सर्किट पे नहीं है, पूरे दिन लगभग ट्रेडिंग होती रही, कुछ टाइम सर्किट पे रहा। तो मेन शेयर खरीदने की बजाय इतने प्रीमियम पे राइट्स एंटाइटलमेंट का शेयर क्यों खरीदा जा रहा है, ये उनको बेटर पता होगा जो इस शेयर को खरीद रहे हैं। वैसे shivam auto को लेके हमने जो है पहले भी अपने चैनल पर एक वीडियो डाली थी, जहां पर जो है इस टाइम स्टॉक का प्राइस चौदह रुपये के आसपास था और हमने आपको बताया था कि एक हाई रिस्क हाई रिटर्न की कैटेगरी में ये स्टॉक क्वालिफाई होता है। यहाँ पर एक टाइम था इस कंपनी पे बड़े-बड़े एनालिस्ट बुलिश थे, काफ़ी बड़ा जो है इस कंपनी का क्लाइंट बेस है, ये कंपनी जो है स्विच गियर्स बनाती है। और पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि कंपनी ने पिछले तीन साल पहले कोविड से पहले एक्सपेंशन किया था, जहां पे भारी भरकम डेट कंपनी ने ली थी, और उसके बाद से जो है सेल्स और प्रॉफिटेबिलिटी इस तरह से बढ़ी नहीं, ऑटो सेक्टर में स्लम आया और कंपनी ने बड़े-बड़े लॉसेज पिछले कुछ क्वार्टर्स में दिखाए हैं। तो फ्रेंड्स, इस वजह से कंपनी की डिरेटिंग हुई और अपने ऑल टाइम हाई जो इसका एक सौ दस रुपये के आसपास है, वहाँ से स्टॉक लगभग नब्बे पचानवे परसेंट एक समय पे टूट गया था। अभी भी बड़े करेक्शन के साथ यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अब बात आती है अब क्या करना चाहिए। पहले तो राइट्स एंटाइटलमेंट चाहे shivam auto का या किसी का भी हो, आपको उसके वैल्यूएशन को समझना होगा कि वो कितने प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है और वो प्रीमियम जस्टिफाइड है या नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली या तो आपको उसको सेल करना पड़ेगा जिस दिन उसकी ट्रेडिंग बंद हो रही है, या फिर आपको राइट्स इश्यू में प्रीमियम जो पैसा है, पेमेंट है जिस, जिस पर कंपनी जो है शेयर दे रही है वो आपको पे करना पड़ेगा। तो हमेशा आपको ये देखना पड़ेगा कि मेन शेयर में और राइट्स इशू जिस शेयर में आया उसके डिफरेंस से कितना ज़्यादा वो शेयर ट्रेड कर रहा है, यानी कितने प्रीमियम पे राइट्स एंटाइटलमेंट ट्रेड कर रहा है। राइट्स एंटाइटलमेंट तभी लें जब आप जो है ये एक ऐसा समझ लीजिए कि राइट्स एंटाइटलमेंट जब कभी आप किसी शेयर का ले रहे हैं तो आप ऑप्शन में जब कॉल खरीदते हैं ये उसके जैसा है। अगर 15-20 दिन में मेन शेयर का प्राइस बढ़ता है तो वहाँ पर एक ज़बरदस्त जंप देखने को मिलेगी, और मेन शेयर का प्राइस अगर गिरता है तो वहाँ पे जो है उतनी ही गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि अल्टीमेटली जो उसका इंट्रिंसिक वैल्यू है वो मेन शेयर से ही डिसाइड होनी है। तो फ्रेंड्स इतने प्रीमियम पे आर ई शेयर खरीदने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। उसकी ट्रेडिंग भी इक्कीस तारीख को बंद हो जाएगी, अठारह रुपये का प्रीमियम वहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा। उसके बाद आपको shivam auto के मेन शेयर से मिलेंगे जो अल्टीमेटली अभी पैंतीस रुपये में आपको अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स कभी भी लक्ष्मी विलास बैंक का केस मुझे याद आता है, जिस दिन वो शेयर लिस्टेड हो डीलिस्ट होना था, रिकॉर्ड डेट थी, सबको पता है, उस दिन वो अपर सर्किट पे बंद हो गया। कमाल की बात है, रिटेल इन्वेस्टर जो इनको कम नॉलेज है वो कुछ भी खरीद लेते हैं किसी भी रेट में विदाउट एनी नॉलेज। तो हमेशा आप सोचिए समझिए, उसके बाद मार्केट में इन्वेस्ट करिए। सिर्फ भेड़ चाल में आके किसी भी कुछ भी सुन के बस आपने नाम देखा, प्राइस देखा और सस्ती चीज़ को खरीदने का तो जो क्रेज़ मार्केट में है ये आपको एक दिन कंगाल कर देगा। सस्ते का मेरा मतलब यहाँ टिकट साइज से है, पाँच रुपये, दस रुपये, पंद्रह रुपये के शेयर खरीदने का जो क्रेज़ रिटेल इन्वेस्टर में है वो उनको एक दिन कंगाल कर देगा, इसमें कोई डाउट नहीं। ऐसे पास्ट बहुत से केसेस आपको देखने को मिलेंगे। तो एटलीस्ट रिस्क रिवॉर्ड को समझिए, ये समझिए जो आप खरीद रहे हो उसकी वैल्यूएशन क्या है, क्या रीज़न है, क्या वो कारण है जिसकी वजह से वो बढ़ सकता है। सिर्फ स्पेकुलेटर अगर बनोगे तो लॉस के अलावा आपको कुछ नहीं होना है। फ्रेंड्स फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ease my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.